और नवर्ष के पहले दिन मुझे उम्मीद है कि सरकार जो हम बात कर रहे हैं उसको एक सकारात्मक तरीके से सुन रही होगी और इस नवरात्रों के दौरानी उसके उपर सकारात्मक प्रतिक्रिया देते वे कुछ पॉजिटिव काम करेगी एक प्राइसिंग मेकेनिजम मोधी सरकार हमेसा दुखाई देती है कि पेट्रोल और डीजल की कीमते हैं वो हमारे हाथ में नहीं है क्योंकि डायनamed होती है बड़े बड़े सरकार के मंत्री हलाकि तेल के मंत्री को तो समय ही नहीं मिलता राउल गांदी जी को गालियां देने के अलावा पर और जो और मंत्री है क्योंकि तेल के मंत्री तेल के अलावा सब विशे पर अपना ग्यान बाटते है पर जो भी मंत्री है वो हमेशा कहते हैं क अंतराष्ट्रे बाजार की कच्चे तेल की कीमते देश में पैट्रोल और डीजल की कीमतों का निर्धारन करती है और यह डाइनेमिक प्राइसिंग मेकेनिजम यूपीय सरकार ने इसके इस्टैबलिश्मेंट करी है और हम इसको आगे बढ़ा रहे हैं पर एक अजीब सा डाइनेमिक प्राइसिंग मेकेनिजम है जिसमें एक एक अंग्रे जी की कहावत है कि हैड्स आइवेंड टेल्स यू लूज मतलब चिट आये तो मैं जीता पट आये तो तुम हारे मतलब हार हमेशा देश के देशवासियों की होनी है जब भी अंतराष्टे बाजार में तेल की कीमते बढ़ती है तो आज रात बारा बजे से वह स्टेटमेंट लागू हो जाता है और पैट्रोल और डीजल की कीमतों में बढ़त लागू कर दी जाती है पर जब बाजार में कच्चे तेल की कीमते घटती है तो आज राद 12 वजे वाला स्टेटमेंट नहीं आता देश के लोग को तो इस शब्द से भै आज राद 12 वजे से लोगों को लगता आप क्या होगा पर वो जब घटती है तो उस घटत का लाप देश के लोगों को क्यों नहीं मिलत एक हिंदी में कहावत है मीठा मीठा गब गब कड़वा कड़वा थू थू जब कच्चा तेल महेंगा तो कीमते देशवाजी भरें और जब कच्चा तेल सस्ता तो वो सीधा के सीधा सरकार की किटी में जाए वो और मैं आज पूरी कैलकूलेशन करके आप सब के सामने लाया हूँ मई 2022 में लास्ट दफ़ा तेल की कीमतों में केंदर सरकार ने बदलाव किया था मई 2022 और एक्जेक डेट बताओं तो 21 मई 2022 उससे लेकर आज तक 305 दिन बीच चुक है मई 2022 में कच्चे तेल की कीमत थी 109.5 डॉलर प्रती बैरल यह आकड़ा सिरफ और सिरफ भारत सरकार के वेबसाइट से निकालावा आकड़ा है और मार्च 20 मतलब पर्सू कच्चे तेल जो भारत खरीद रहा है उसकी कीमत हो जाती 70.69 डॉलर प्रती बैरल अगर हम इसको बैरल और डॉलर को रुपिय और बैरल को लीटर में कनवर्ट कर दें तो आपको जानके आश्चरी होगा कि मई 2022 में भारत सरकार कच्चा तेल 53.45 पैसे प्रती लीटर में खरीद रही थी ये भी सरकारी आकड़ा है और मार्च 2022 में भारत सरकार कच्चा तेल 36.68 पैसे प्रती लीटर में खरीद रही है हम ये कही नहीं रहें सरकार से ये अगर उम्मित करें कि वो exercise duty कम कर देगी मोधी सरकार में वो संवेदना है ही नहीं पर जो घटत हुई है 16.75 पैसे प्रती लीटर की there is a reduction of 16.75 पैसा पर लीटर और हम ये नहीं कहरें मोधी जी कि आप exercise duty को कम करो हम कहरें जो कच्चे तेल की कीमतों में पिछले 305 दिनों में 16.75 पैसे प्रती लीटर की कमी हुई है वो देश के लोगों को क्यों नहीं मिल रही है यही हम आज यही इसी मुद्दे पर हम आज प्रैसवारता करने आए अगर कच्चे तेल की कीमतों का फाइदा देश वांसियों को मिल जाए तो आज रात 12 बजे से 16.75 पैसे प्रती लीटर पैट्रोल और 16.75 पैसे प्रती लीटर डीजल में कमिया जाए exercise duty का जो लूट चलू है वो चलू रखने के बावजूद उसमें कमी की उम्मीद नहीं कर रहे है मोदी जी हमें पता है वो नहीं करो गया पर यह कच्चे तेल जो आपको फाइदा मिल रहा है वो देशवासियों को क्यों नहीं दे रहे हैं यह कैसी पार्टनर्शिप आपने देश के लोगों के साथ मोदी जी खोली है जहां पे profit आपका और जब loss हो जाए तो वो loss देशवासियों का यह कैसी आपने partnership firm खोल दी लोगों के साथ साथियों exercise duty के बारे में उम्मित करना इस सरकार के सामने बीन बजाने के बराबर है क्योंकि मई 2014 में जहां petrol पर 9 रुपे 20 पैसे प्रती लीटर exercise duty थी आज भी 19 रुपे 90 पैसे है डीजल पर जब 3 रुपे 46 पैसे थी जब UPA सरकार 2014 में UPA ने Moodi जी को सरकार चलाने का देश के लोगों ने मौका दिया जब 3 रुपे 46 पैसे प्रती लीटर थी आज 15 रुपे 80 पैसे है हम आपसे exercise duty की कमी नहीं माग रहे है Moodi जी आप अपनी loot चालू रखो exercise duty में जो आप कर रहे हो पर जो कच्छा तेल आपको सस्ता मिल रहा है जिससे 16 रुपे 75 पैसे प्रती लीटर लोगों को पाइदा मिलना चाहिए वो आपने रोक क्यों रखा है दूसरा मुद्दा साथियों और ये भी बहुत मैतपूर मुद्दा है तेल के मंत्री जी नहीं समझते हैं ये बात क्योंकि उन्हें टाइम ही नहीं है सिवाए ट्वीट करने के बहुत हला गुला हुआ साथियों कि रूस से कच्छा तेल सस्ता मिल गया आपको भी याद होगा कई बड़े-बड़े मंत्री बड़े-बड़े सम्मेलनों में कहते थे कि मोदी जी ने रूस उक्रेन वार के दौरान उक्रेन के बमों को पकड़ लिया ताकि रूस से कच्छा तेल हमारे या सस्ता आ जाए ऐसी बाते भी हुई है ये मैं अपने मन से नहीं कर रहा कि बंबारी बंद गरवा दी चार गंटे तक बं हाथ में कैच कर लिये ऐसी बाते भी हुई है पर आज वही सरकार कह रही है कि दो डॉलर प्रती बैरल का मात्र फाइदा हुआ है रूस से कच्छे तेल में तो वो जूट बोल रहे थे क्या पहले जो कह रहे थे 40 डॉलर 45 डॉलर प्रती बैरल से रूस से कच्छा तेल आ रहा है आज कह रहे हैं दो डॉलर ही हुआ है तो या तो वो जूट थे या ये सरकारी आकड़ा जूट है कौन जूटा है मोदी जी बताईए देश को क्योंकि आपके मंत्रियों ने कहा था 45 डॉलर प्रती बैरल से मोदी जी ने रूस दुनिया की परवा किये बिना रूस से कच्छा तेल सस्ते भाव में खरीद लिया आज सरकारी आकड़ा कह रहा है कि 9 महिने में मात्र 2 डॉलर 2 डॉलर प्रती बैरल का फाइदा हुआ रूस से कच्छा तेल लाने में जबकि पहले हमें बताया गया कि 45 डॉलर प्रती बैरल में कच्छा तेल आ रहा है कौन है जुटा देश आप से जानना चाता है मोदी जी और ये ही नहीं जानना चाता देश ये भी जानना चाहता है कि PSU Refineries के अलावा और ये बहुत महत्वपून मद्दा है Indian Oil, BPCL, इनके अलावा भारत सरकार की Refineries के अलावा रूस से किन किन Private Refineries ने कच्चा तेल की ज्वाव में खरीदा है क्योंकि सुत्रों की माने तो कई लोग इसमें लगे हैं और जो Indian Oil को भाव नहीं मिला उससे काफी कम भाव उनको मिला और जो भारत सरकार के मंत्री 45 डॉलर और 40 डॉलर प्रती बैरल बोल रहते वो शायद उन लोगों को मिला है तो वो कौन लोग है जिनको रूस से कच्चा तेल मिला है और उनको किस भाव में मिला है इस बावत साथियों हमारे चार सवाल है पहला देश के उपभोकताओं को कच्चे तेल की फॉल में कच्चे तेल की में जो कीमतों में कमी आई उसका फाइदा क्यों नहीं मिलता है मोदी जी आप देश को बताइए ये कौन सा मॉडल है आपका कि मीठा मीठा गब गब कड़वा कड़वा थू थू ये कौन सा मॉडल है कि हैट साइ विन टेल्स यू लूज मतलब जीत सरकार की होगी उपर जाये तो आप भुक्तों नीचे आये तो मैं रखूँगा दूसरा पिछले 305 दिनों में कच्चे तेल की कीमतों में 16 रुपे 75 पैसे प्रती लिटर की कमी हुई है और ये गंड़ना मैं आप सब के सामने करके यहाँ पे आपको दूँगा कि ये डॉलर में भाव है प्रती बैरल इसको हमने उस समय की डॉलर आयना रेट में कनवर्ट किया और फिर प्रती लिटर निकाला तो ये 16 रुपे 75 पैसे प्रती लिटर की कमी देशवासियों को पैट्रोल और डीजल की कीमतों में मिलनी थी उसको मोदी जी आपने क्यों रोक रखी है तीसरा सवाल कि ये डाइनेमिक प्राइसिंग एक ही डाइरेक्शन में मूव क्यों करती है डाइनेमिक प्राइसिंग कम क्यों नहीं होती है वाई डाइनेमिक प्राइसिंग इस यूनी डाइरेक्शनल whenever there is an increase in the price of the international crude the dynamic price के तहत कच्चे तेल की कीमतों में वरद्धी के कारण पेट्रोल और डीजल की कीमते बढ़ जाती है कमी क्यों नहीं होती है और चौथा और मैत्पूर्ण पब्लिक सेक्टर की कंपनियों के अलावा किन-किन प्राइवेट सेक्टर की कम्पनियों ने रूस से कच्चा तेल खरीदा उनका नाम और किस बाव में खरीदा और पब्लिक सेक्टर कम्पनियों को रूस ने किस बाव ने बेचा यह सारी जानकारी देश के सामने रख़़ए हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन् है थाल वाइब आपगेशन के लिए भाद़ बेल आप ये वीडि़ के लिए हमारे ये वीडियो इंगग ये इंगाओ ये जह हमारे ये जिए घटीशन का जर वीवादा आप आपेशन के लिए जता हैं ये झाल माहिद बाबारे नहे